Hi everyone, you are watching learn English with Sana Farhan. आज हम पढ़ेंगे tagquestions. Tagquestions क्या होते हैं और ये किस तरह बनते हैं। You are watching learn English with Sana Farhan. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी कर दीजिए। tagquestions क्या होते हैं और ये किस तरह बनते हैं। नंबर वन पर है आई डेली प्ले गेम। इसका tagquestion बनेगा डोंट आई। सेकंड है my mother loves me, tag question doesn't she. और number three I like biryani, इसका tagquestion डोंट आई। हमें ये जानना है कि tagquestion किस तरह बनते हैं। ये आपने देखे ये tagquestions हैं। पहला सवाल ये है कि tagquestions होते क्या हैं। कोई भी जुमला जब आप बोलते हैं तो इसके बाद आप किसी से कोई भी जुमला बोलते हैं तो इसके बाद आप छोटा सा सवाल करते हैं। जो छोटा सा जो जुमला होता है उसके बाद वो questiontag कहलाता है। जैसे कि पहला सेंटेंस था आई डेली प्ले गेम, ये एक सेंटेंस आपने कहा किसी से भी। इसके बाद जब आपने एक जुमला कहा डोंट आई, क्या नहीं खेलता, आपने सवाल पूछा, तो ये questiontag कहलाएगा। माय मदर लव्स मी, मेरी अम्मी मुझसे प्यार करती हैं। इसके बाद आपने एक सेंटेंस कहा, पूछा किसी से, डजंट she, क्या नहीं करती। तो जब हम सेकंड वाला जुमला जब पूछते हैं, सवाल करते हैं, किसी से कंफर्म करते हैं कि ऐसा है या नहीं है, तो वो questiontag कहलाता है। कोई भी सेंटेंस हम बोलते हैं वो किसी टेंस में हो या किसी टेंस में नहीं हो, या ऐसे ही कोई सादा जुमला हो जैसे कि इस एम आर के रूल से बना हो, is am are, I am a boy, she is a girl, इस तरह, तो अगर वो टेंस में नहीं है, ऐसे ही सादा बना हुआ है, तो हम उसका ही हेल्पिंग वर्ब उठाकर सेकंड जो जुमला हम questiontag बनाते हैं उससे हम questiontag बना लेते हैं। अगर किसी टेंस में पहला जुमला है तो उस टेंस का हम हेल्पिंग वर्ब उठाएंगे, कोई भी अगर उसका हेल्पिंग वर्ब है उसको उठाएंगे पहले, या फिर सादा कोई जुमला है उसके इज़ एम आर से बना हुआ है तो इज़ एम आर उठाकर सेकंड जुमले में हम रखेंगे सबसे शुरू में, तो questiontag बनाने के लिए। इस तरह हम questiontag बनाते हैं। मतलब questiontag पहले जुमले का हम हेल्पिंग वर्ब उठाएंगे questiontag बनाने के लिए, उसी रूल से ये questiontag बनेगा। questiontag बनाने के लिए पहले जुमले का हम हेल्पिंग वर्ब लेंगे, चाहे वो किसी भी टेंस का हो या सादा है तो सादे उसका हेल्पिंग वर्ब उठाएंगे इज़ एम आर। और अगर मॉडल वर्ब से बना है जैसे कि can, could, should, would, need, तो हम इनको उठाएंगे। Can say बना है ही कैन ड्राइव, तो हम कैन को उठाएंगे। कांट ही, इस तरह करके बनेगा। questiontag क्यों बनाए जाते हैं? Why need to use questiontag? अगर आप कोई जुमला किसी से बोलते हैं जैसे कि इट्स रेनिंग, बारिश हो रही है, फिर आप questiontag करके पूछते हैं, इस तरह करके पूछते हैं इज़न्ट इट, क्या नहीं हो रही? इट्स रेनिंग, बारिश हो रही है, इज़न्ट इट। इज़न्ट इट जो हमने सेकंड जुमला जो कहा ये questiontag है हमारा, ये questiontag कहलाएगा। questiontag हम इसलिए पूछते हैं, सामने वाले से हम कंफर्म कर रहे होते हैं कि ऐसा है या ऐसा नहीं है। हम questiontag पूछकर अच्छे से कंफर्म कर रहे होते हैं। तो questiontag बनाने के कुछ रूल्स होते हैं, किस तरीके से बनते हैं questiontag. Number one, take out helping verb from sentence. पहला सेंटेंस जो है, जो हम पूछ रहे सवाल कर रहे होते हैं, किसी से पूछ रहे होते हैं, कोई भी बात पूछ रहे होते हैं, इट्स रेनिंग, बारिश हो रही है, क्या नहीं हो रही। सेकंड जो जुमला है जो हम बनाएंगे, take out helping verb from sentence. पहले जुमले का सेंटेंस में से, पहले सेंटेंस में से हेल्पिंग वर्ब उठाएंगे और लगा देंगे questiontag बनाने के लिए। Number two, make a negative of helping verb. पहला जुमला अगर अफर्मेटिव है तो उसका हम हेल्पिंग वर्ब उठाएंगे और questiontag बनाने के लिए उसको नेगेटिव करके बनाएंगे। इसका रूल ये है, अगर फर्स्ट सेंटेंस आपका पॉजिटिव है तो questiontag आपका नेगेटिव बनेगा, और अगर पहला सेंटेंस आपका अगर नेगेटिव है तो questiontag आपका अफर्मेटिव बनेगा। Number three, make a short form of helping verb. कोई भी हेल्पिंग वर्ब आपने उठाया तो उसके आपको शॉर्ट फॉर्म बनानी है। इस, इसका इज़न्ट बनाना है, इज़ नॉट नहीं करना आपको, इज़न्ट बनाना है। Can not, can't, are not, aren't, should not, shouldn't, would not, wouldn't. इस तरह आपको सारे हेल्पिंग वर्ब के नॉट करके लगाकर सबकी शॉर्ट फॉर्म आपको बनानी है। Do not, don't, does not, doesn't. आपको टेंसेस आने चाहिए, आपको पता होना चाहिए डोंट कब लगेगा और डज नॉट कब लगेगा। थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ एस या ई एस का इजाफा जिस तरह वर्ब में करते हैं, इसी तरह नेगेटिव बनाने के लिए डज नॉट, डोंट की जगह डजेंट हम यूज़ करेंगे। आपको अच्छी तरीके से पहले सेंटेंस आने चाहिए। अगर सेंटेंस आपको अच्छी तरीके से आ जाएंगे तो आप इजीली आप tagquestions बना सकते हैं।
और इसका फोर्थ रूल ये है, take out subject from sentence. Sentence से आपको सब्जेक्ट उठाना है। जैसे कि एक जुमला है, I am not playing with you, मैं तुम्हारे साथ नहीं खेल रहा हूँ। I am not playing with you, am I, क्या खेल रहा हूँ। अगर पहला जुमला नेगेटिव बना होगा तो दूसरा जुमला ऑटोमेटिकली हम अफर्मेटिव बनाएंगे। तो इसमें ये रूल है कि आपको इसका सब्जेक्ट उठाना है। पहले आपने हेल्पिंग वर्ब उठाया, फिर सेकंड नंबर पे आप उसका सब्जेक्ट उठाएंगे। हेल्पिंग वर्ब आप उठाएंगे। हेल्पिंग वर्ब अगर आपको पता होना चाहिए कि नॉट में जुमला बनेगा, tagquestion नेगेटिव बनेगा या पॉजिटिव बनेगा। ये आपको रूल अच्छी तरीके से याद करना चाहिए। अगर फर्स्ट सेंटेंस आपका पॉजिटिव है तो ऑटोमेटिकली सेकंड आप उसका नेगेटिव बनाएंगे, अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव बनाएंगे। यहाँ जुमला हमारा नेगेटिव है, I am not playing with you, तो हम इसका पॉजिटिव बनाएंगे। एम आई, पहले हमने हेल्पिंग वर्ब उठाया, इजंट ने, is not, are not, am not, negative नहीं बना रहे हम, पॉजिटिव बना रहे हैं, सिर्फ हम इसमें एम लगाएंगे और फिर इसके बाद सब्जेक्ट उठा लेंगे, सब्जेक्ट उठा लेंगे। फिर पांचवा इसका रूल है, fifth rule, put the subjective pronoun and questions, question mark in the end of sentence. हम सब्जेक्टिव प्रोनाउन लेंगे, फिर इसके बाद क्वेश्चन मार्क लगा देंगे, फिर सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि सब्जेक्टिव प्रोनाउन का मैं आपको बता देती हूँ। इसमें Sarim can help you, Sarim तुम्हारी मदद कर सकता है। तो हमने इसका नेगेटिव, नेगेटिव पहला जुमला पॉजिटिव है तो सेकंड इसका नेगेटिव बनाएंगे। नेगेटिव बनाने के लिए हम इसका हेल्पिंग वर्ब उठाएंगे, जो भी है, ही, शी, इसका हेल्पिंग वर्ब इज़ है, आर है, या फिर शूट है, वुड है, कैन है। इसमें कैन है तो कैन उठा लिया। पॉजिटिव है पहला जुमला तो हम इसका नेगेटिव बनाएंगे, कैन का कर देंगे कांट। सारिम को हम नहीं लिखेंगे, कांट सारिम नहीं लिखेंगे। सारिम क्योंकि नाउन है, कोई नाम वगैरह नाउन कहलाता है, तो इसमें फिफ्थ रूल हम अप्लाई करेंगे, put the subjective pronoun and question mark in the end of the sentence. Noun की जगह हम प्रोनाउन यूज़ करेंगे। अगर लड़का है तो ही लगा देंगे और अगर लड़की का नाम है तो शी लगा देंगे। नाउन की जगह हम प्रोनाउन यूज़ करेंगे, सब्जेक्टिव प्रोनाउन यूज़ करना है, ठीक है। Put the subjective pronoun and question mark in the end of the sentence. Sentence इस तरह बनेगा, Sarim can help you first sentence, और इसका tagquestion इस तरह बनेगा, कांट ही। और अगर किसी और का नाम होता, Aisha can help you, can't she. एक और मरतबा देख लें सेंटेंस किस तरह बनते हैं। आई डेली प्ले गेम, इसका tagquestion don't I, last में क्वेश्चन मार्क लगाना है। Number two, my mother loves me, doesn't she. मेरी अम्मी मुझसे मोहब्बत करती हैं, क्या नहीं करती? Number three, I like biryani, मैं बिरयानी पसंद करता हूँ, डोंट आई, क्या नहीं करता? Farhan loves me, doesn't he. Farhan मुझसे मोहब्बत करता है, डजेंट ही, क्या नहीं करता? You go to school daily, don't you? I should keep time, I should keep you time, shouldn't I? You can speak English, can't you? Are you Indian? Aren't you? I will go, won't I? Mm, Najma can cook biryani, can't she? Video अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिएगा। मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। टिल देन अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।